इस्टेगराम पर पिछले दो दिन से एक प्रॉब्लम चल रही है प्रॉब्लम का नाम है You can't send message for 30 days ये प्रॉब्लम काफी लोगों को आ रही है और इस्टेगराम पर काफी परसन message नहीं कर पा रहे हैं अपने friend लोगों के पास में उनके message नहीं send हो पा रहे हैं इसको हम केसे solve करें तो वीडियो में आप end तक बने रहे हैं अगर आप इसका solution चाते हैं आप ये जानना चाते हैं कि ये problem क्यों आई है और इसको fix करना चाते हैं तो वीडियो के इंदर आपको एक तरीका बताया जाएगा उस तरीके को आपको follow करना होगा उसके बाद में आपकी जो problem है 100% solve हो जाएगी तो उसके लिए आपको बस वीडियो को end तक देखना है इसकी इप नहीं करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जाननेजे मेरे नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं काफी लोगों को आ रहा है आप काफी लोग कह रहे हैं हमने तो कोई भी committee guideline break नहीं की instagram की उसके बाद भी हमें इस तरह का interface आ रहा है हमारे message नहीं जा पा रहे है तो ये गिलीच है एक bug है काफी लोग कह रहे हैं हमने अपने instagram को delete भी कर दिया अपने instagram को logo out login ये भी करके देख लिया और clear data clear केचे भी कर दिया उसके बाद भी problem solve नहीं हो रही है तो ऐसा करने से आपकी problem solve नहीं होगी मैं आपको बताऊंगा कि क्या करने से आपकी problem solve होगी एक तो मैंने आपको बताया है कि ये गिलीच है बग है जो कि instagram की तरफ से automatically इसको fix किया जाएगा और जैसे ये fix होगा आपके instagram का update भी आएगा अपडेट जाकर के आप play store पर check कर सकते हो अगर आपको ऐसा रहा है कि अपडेट आया होगा है तो अपडेट कर लीजिए कि हमें हमारे instagram के अंदर इस तरह की problem आ रही है और हमने कोई instagram की community guideline को भी break नहीं किया है और फिर भी हम किसी को message नहीं कर पा रहे है तो इसका solution क्या है वहले instagram को आप बता सकते हो कि इसका solution कीजिए हम message नहीं कर पा रहे है और वहाँ पर आपको एक screenshot भी add करना होगा screenshot add करने के लिए बोला जाता है जब आप help पर जाते हो screenshot में क्या add करना है वहाँ पर आपको add करना है वो ही problem जो आपको face करनी पड़ रही है जो कि आपके display पर आ रही है problem वो screenshot add करना है और उपर में आपको लिख देना है अपनी problem के बारे में और उसके बाद में उसको submit कर देना है submit करने के बाद में आपको wait करना है और फिर देखना बहुत जल्दी आपकी ये problem solve हो जाएगी ये गिली छे एक bug है जो कि काफी लोगों कोई ये problem आ रही है बाकी आपके account में वेसी कोई problem नहीं है बहुत जल्द इसको solve कर दिया जाएगा I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगए होगा आपको पसंदा आई हो तो इसको like करें share करें मेरे channel को subscribe करना ना भूलें तो मिलते हैं आप से अगली वीडियो में